प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आस्कृता, नो यूर फेट वाहन का जो कलर है, आपकी गारी का जो रंग है, उसकी समस्त उर्जा को प्रभावित कर देता है गारी का जो कलर है आप देखें, आप उसी कलर के अंदर बैठते हैं गाड़ी के अंडर बैठते हैं बाहर से वही रंग आपके उपर आपके सर के उपर आपके शरीर के चारो तरफ वो रंग आ जाता है गाड़ी में बैठने के साथ तो जो उसका एनरजी लेवल है जो उसकी उर्जा है वो आपको प्रभावित कर देती है अगर उसका रंग आपके लिए अनकूल है तो वाहन में आप अच्छा महसूस करेंगे आप यात्रा करेंगे खुश रहेंगे आपको अच्छा लगेगा यात्रा करते समय गीत गुन गुनाएंगे अच्छा महसूस करेंगे किताब पढ़ेंगे खुश रहेंगे और अगर वाहन का रंग आपके लिए अनकूल नहीं है तो वाहन में चिंता होगी, घबराहट होगी कहीं गाड़ी का एक्सिडेंट ना हो जाए कहीं गाड़ी खराब ना हो जाए कोई दिक्कत ना हो जाए इस तरह का एक तनाव बना रहेगा अगर गाड़ी का रंग बहुत अच्छा नहीं होगा और उस रंग में बैठ के आप यात्रा करेंगे आपका मन पूरी यात्रा के दोरान परिशानी का अनुभव करेगा इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब आपको चुनना चाहिए माल लिया आपका ब्रिहस्पती सबसे जादा अनुकूल है तो गोल्डेन कलर और पीला रंग आपके लिए सबसे जादा शुब होगा तो जो ग्रह आपकी कुंडली में सबसे जादा अनुकूल है उसी ग्रह के हिसाब से आपको वाहन के रंग का चुनाव करना चाहिए एक बड़ी कीमती बात जानिये कि सफेद रंग का वाहन सबके लिए अनुकूल होता है सफेद रंग का वाहन सबको सूट करता है क्योंकि सफेद कोई रंग नहीं होता सातों रंगों को मिला करके जो रंग बनता है वो होता है सफेद इसलिए उसके अंदर हर रंग होता है इसलिए सफेद रंग सब को सूट करता है सफेद रंग का वाहन कोई भी कैसे भी आँख मूद कर ले सकता है लेकिन काले रंग का वाहन अधिकतर लोगों के लिए अच्छा नहीं होता अगर आपका शनी बहुत अच्छा है आपको लाब पहुचाने के लिए तैयार है तब आप काले रंग का वाहन ले सकते हैं अन्यथा 90 प्रतिशत मामलों में काले रंग का वाहन अच्छा नहीं होता जहां तक संभव हो काले रंग के वाहन से बचना चाहिए वाहन की दूसरी महत्वपूर्ण चीज क्या है उस पर भी बात करेंगे लेकिन फिलहाल आ जाते हैं सापताहिक राशी फल पर और बात करते हैं करक राशी की आस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए आस्टो तक आप और चुटकी में जुड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रॉलोजर से